मार्ज को दिल्ली हाई कोट के डबल बेंच जिसमें जस्टिन्स विपिन सांगी और रिखा पली जी हैं उन्होंने दिल्ली नगर निगम के रिटाइड और मौझूदा करमचारियों की विथा को सुनते हुए एक बहुत महत्वपूर्ण निर्देश तीनों नगर निगमों के आयुक्तों को दिया है यानि कि तीनों MCD के कमिशनर्स को इन पर्सन जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि टीचरों की डॉक्टरों की नर्सों की सफाई करमचारियों की अन्य अधिकारियों की जो मौझूदा वहां पे काम कर रहे हैं वो और रिटाइड करमचारियों की पेंचन एमसीडी ने कई महिनों से नहीं दी है उन लोगों ने हड़ताल करके देख ली बातचीत करके देख ली मगर कोई उसका जो है समाधान नहीं निकला है और अंतता दिल्ली हाई कोर्ट ने यह आदेश दिया है तीनों नगर निगमों में की कि पांच अप्रेल तक इन सब की तंखवाएं और पेंचन वो दे दें और इस बात को ध्यान में रखें कि किared M.C.D. के वकीलों ने दिल्ली सरकार पे आरूप लगाने की कोशिश की मगर दिल्ली सरकार का कोई बकाया ना होने की वज़े से जो है this is the कि यह जो है जानकारी में आप लोगों को देना चाहता था कि इस वक्त नगर निगम के हालात बेहत बत्तर हैं दिल्ली के भाजपा के अध्यक्ष आदेश गुपता ने सोचा था कि सिर्फ बहाने बाजी करके दिल्ली सरकार पे आरोप लगाके वे एमसीडी के काले कारणामों को ढख सकते हैं मगर दिल्ली नगर निगम के पांच सीटों पर उपचुनाओं के अंदर यह नतीजे आ गए हैं कि दिल्ली वालों ने उनकी बहाने बाजी को पूरी तरीके से ठुकरा दिया है और भाजपा को पांच में से शुन्य सीट जो है धन का मानना है कि उसको जल से जल जो है करमचारियों को भी और पेंचन धारियों के लिए बड़े मुश्किल हालाज चल रहे हैं कि उनके लिए घर के किराये देने की दवाईयों के किसी भी चीज के पैसे नहीं है मेडिकल की सुविधाएं भी जो पेंशनर्स को मिलती थी वो आरोप तो देखिए वो अभी भी लगा सकते हैं मगर वो निराधार आरोप हैं ये बात जो है साबित होती है